दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य का महत्वपूर्ण टॉपिक, हिंदी कहानी के विकास में मुंशीप्रेमचंद का महत्व और स्थान। दोस्तों प्रेमचंद हिंदी साहित्य में ऐसे प्रकाश स्तंभ की भांति हैं जिन्होंने हिंदी कहानी और उपन्यास के क्षेत्र में कई नए प्रतिमान स्थापित किए। उनका लेखन समकालीन परिस्थितियों के साथ-साथ अत्यंत प्रगतिशील भी है, क्योंकि उनका स्पष्ट मानना था कि साहित्य प्रगतिशील होता है और लेखक का यह दायित्व है कि वह इसके अनुरूप कार्य करे। दोस्तों आइए शुरू करते हैं हिंदी कहानी के विकास में प्रेमचंद का स्थान। हिंदी कहानी परंपरा को प्रेमचंद का योगदान। दोस्तों प्रेमचंद हिंदी कहानी के इतिहास के शिखर पुरुष हैं। प्रेमचंद हिंदी कहानी इतिहास के शिखर पुरुष हैं। उन्होंने हिंदी उपन्यासों और कहानियों की कर्मभूमि ही नहीं बल-, बदली, बल्कि उनका कायाकल्प भी कर दिया। उन्होंने अपनी सबसे पहली कहानी 1907 में जो प्रकाशित हुई थी, संसार का सबसे अनमोल रत्न लिखी, जो उर्दू पत्रिका जमाना में प्रकाशित हुई। दोस्तों यह कहानी का वह दौर था जब किशोरीलाल गोस्वामी, माधवराव सप्रे, बंग महिला और आचार्य शुक्ल आदि हिंदी कहानी के क्षेत्र में आरंभिक प्रयोग कर रहे थे, किंतु हिंदी कहानी जो है अपने सौ सौ शैशव काल में ही थी उस समय। प्रेमचंद ने अपने लगभग 30 वर्षों यानी कि 1907 से 1936 के रचना काल में 300 से अधिक कहानियां लिखी हैं, जिन्हें बाद में मानसरोवर के 8 खंडों में संकलित किया गया। एक वाक्य में कहा जाए तो हिंदी कहानी के इतिहास में प्रेमचंद का आगमन एक चरण न होकर एक लीप या छलांग है, जिन्हों, जिसने हिंदी साहित्य में जो कहानी लेखन था उसकी परंपरा को एक झटके में ही बदल दिया। प्रेमचंद हिंदी कहानी के प्रत्येक जो प्रेमचंद हैं उनका जो कहानी लेखन है, उन्होंने हिंदी कहानी के प्रत्येक स्तर को संशोधित और परिमार्जित किया। अब हम देखेंगे कि प्रेमचंद का जो कहानी लेखन है उसमें वो स्तर कौन-कौन से हैं जिन स्तरों पर प्रेमचंद ने हिंदी कहानी को परिमार्जित और संशोधित किया है। सबसे पहले देखते हैं क्या सबसे पहले प्रेमचंद ने कहानियों के उद्देश्य को बदला। कहानियों का जो उद्देश्य है उसको बदला। उनसे पहले की जो कहानियाँ थीं वो सिर्फ उद्देश्य प्रधान थीं, बल्कि कहीं उपदेश प्रधान भी हो जाती थीं। नवजागरण और सामाजिक सुधार की जो चेतना थी उन पर इस कदर हावी थी कि उनमें उद्देश्य अलग से चिपका हुआ नजर आता था। प्रेमचंद के पहले की जो कहानियाँ थीं वो उपदेश प्रधान काफ़ी हो जाती थी और उनमें जो कहानियों का उद्देश्य था वो ऐसे लगता था कि अलग से उसमें चिपकाया गया हो। कुछ कहानियाँ ऐसी थीं जैसे रानी केतकी की कहानी, जिसमें मनोरंजन ही प्रधान उद्देश्य था और मनोरंजन को साधने के लिए हर तरह के लटके झटके शामिल किए जाते थे। प्रेमचंद ने कोरे मनोरंजन को तो ठुकरा ही दिया था। उन्होंने घोषणा की कि जो रचनाएँ सिर्फ मनोरंजन के लिए हैं उनका महत्व दो कौड़ी का है। मतलब स्पष्ट है कि रचनाएँ सिर्फ मनोरंजन के उद्देश्य से ही नहीं लिखी जानी चाहिए, इसलिए प्रेमचंद ने कहा कि जो रचनाएँ सिर्फ मनोरंजन के लिए हैं उनका महत्व दो कौड़ी का है। उन्होंने उद्देश्य को उपदेश की तरह चिपकाना भी गलत समझा। उनका, उनकी कोशिश थी कि कहानी यथार्थ की सघन प्रस्तुति करे। इम्पॉर्टेंट है, जो प्रेमचंद था उनका उद्देश्य था कि कहानी यथार्थ की सघन प्रस्तुति करे और यदि उसमें उद्देश्य हो तो वह रचना प्रक्रिया में घुला हुआ नजर आना चाहिए। इस दृष्टि से बूढ़ी काकी, सदगत, अलगे ओझा, पूस की रात और ईदगाह जैसी कहानियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। प्रेमचंद ने जो दूसरा परिवर्तन किया कहानियों में, पहला तो उद्देश्य के आधार पे किया उन्होंने, कहानियों का उद्देश्य क्या होना चाहिए, और दूसरा परिवर्तन उन्होंने कहानियों की कथा वस्तु या विषय वस्तु को के स्तर पर किया। और प्रेमचंद ने हिंदी कहानियों की कथा वस्तु या विषय वस्तु को पूरी तरह बदल दिया। पहले की कहानियों में विषय वस्तु के नाम पर या तो रोमांचकारी कहानियाँ होती थीं या फिर धर्म सुधार या समाज सुधार के प्रयत्न किए जाते थे, लेकिन प्रेमचंद ने भारतीय समाज की आधारभूत समस्याओं को अपने कहानियों का विषय बनाया। बहुत ही महत्वपूर्ण था उस दौर में जब कहानियों की विषय वस्तु रोमांचकारी कहानियाँ होती थीं या धर्म सुधार या उपदेश प्रधान होता था, उस समय प्रेमचंद ने भारतीय समाज की आधारभूत समस्याओं को कहानियों का विषय वस्तु बनाया और देखते ही देखते सामाजिक यथार्थवादी परंपरा ठोस पहचान के साथ प्रेमचंद की कहानियों में दिखाई पड़ने लगी। बूढ़ी काकी कहानी में जहां उन्होंने बूढ़ों की समस्या को उठाया है, तो ईदगाह में बचपन के छिन जाने का, नया विवाह में बेमेल विवाह से उत्पन्न होने वाली व्यभिचार जैसी कुरीतियों को उभारा, तो अलगे ओझा कहानी में परिवारों के टूटने की त्रासदी को प्रस्तुत किया है। प्रेमचंद की जो कहानी है पूस की रात और कफन, इसमें इन्होंने गरीबी का दर्द उभारा है, तो सदगत कहानी जो है वो दलित जीवन की पीड़ा को उभारती है। इसलिए कहा जाता है कि जो प्रेमचंद की कहानियां हैं वो सामाजिक व्यवस्था की एल्बम है।
ऐसा नहीं है कि मतलब प्रेमचंद ने केवल उपदेश या आदर्श को ही अपनाया हो, उन्होंने पूस की रात और कफन जैसी कहानियों में सामाजिक यथार्थवाद का स्पष्ट चित्रण किया है कि गरीबी का दर्द कैसे आम आदमी कैसे झेलता है। सदगत कहानी दलित जीवन की पीड़ा है। तो कुल मिलाकर जो प्रेमचंद की कहानियाँ थीं, उन्होंने जो अपना कथावस्तु लिया वो भारतीय समाज की पृष्ठभूमि से लिया और उस पर अनेक शानदार कहानियाँ लिखी। प्रेमचंद ने हिंदी कहानियों का दृष्टिकोण भी बदल दिया। कथावस्तु के आधार पर जो बदलाव हुआ था, उसके अलावा प्रेमचंद ने हिंदी कहानियों के दृष्टिकोण में भी बदलाव किया। आदर्शवाद और सुधारवाद का तेवर हिंदी कहानियों में शुरू से था, जो एक हद तक समय की अपेक्षाओं के अनुकूल भी था। प्रेमचंद स्वयं शुरुआत में इससे मुक्त नहीं हो पाए थे। वे मानते रहे कि साहित्य का काम सिर्फ अंधेरे को दिखाना नहीं है, अंधेरे को चीरने वाले प्रकाश को भी दिखाना है। लेकिन आदर्शोन्मुख यथार्थवाद की इस मनः स्थिति से वे स्वयं बाहर निकले और पूस की रात और कफन जैसी कहानियों के माध्यम से उन्होंने हिंदी कहानी को यथार्थवाद की ठोस जमीन पर खड़ा कर दिया। प्रेमचंद ने केवल कहानियों के उद्देश्य, विषय वस्तु और जो उनका दृष्टिकोण था उसमें ही बदलाव नहीं किया, बल्कि कहानियों के शिल्प में भी फेरबदल किया। यह परिवर्तन जो था शिल्प के स्तर पे मुख्यतः पात्र और चरित्र योजना और भाषा के स्तर पर दिखता है। उनसे पहले की कहानियों के पात्र परतंत्र और लेखकीय आदर्शों के प्रतीक मात्र होते हैं। वह या तो सिर्फ अच्छे होते हैं या बुरे। प्रेमचंद ने सर्वप्रथम हिंदी कहानी में चरित्रों को स्वायत्तता प्रदान की तथा लेखकीय जो लेखकीय हस्तक्षेप था उससे मुक्त किया। प्रेमचंद ने कहा कि मैं चरित्रों को अपने बच्चों के समान समझता हूँ और उनकी शुरुआती परवरिश भी करता हूँ, किंतु किसी पिता की तरह यह नहीं बता सकता कि आगे चलकर वे कैसे बनेंगे। इसी हस्तक्ष अहस्तक्षेप का परिणाम है कि प्रेमचंद के चरित्र जो हैं वो सिर्फ अच्छे या सिर्फ बुरे न होकर अच्छाई और बुराई के आनुपातिक संघात हैं। इसलिए पाठक न तो उनसे घृणा करता है और न ही उसकी महानता से प्रभावित होता है। वह उन्हें सहज मनुष्यों की तरह देख पाता है। उदाहरण के लिए बूढ़ी काकी में बहू के रूप में उपस्थित जो रूपा रहती है, शुरुआत में चाहे बुरी लगे लेकिन बाद में वह अपनी गलती महसूस करती है। ऐसे ही संश्लिष्ट चरित्र प्रेमचंद की कहानी में मिलते हैं। इसके अलावा प्रेमचंद ने कहानी में जो क्रांतिकारी बदलाव किया वो भाषा के स्तर पर भी किया। हिंदी कहानी की भाषा भी प्रेमचंद के हाथों में पढ़कर बदल गई। प्रेमचंद से पहले हिंदी गद्य में दो तरह की शैलियाँ थीं। एक संस्कृत निष्ठ शैली जिसकी शुरुआत राजा लक्ष्मण सिंह ने किया था और दूसरी गैर फारसी निष्ठ हिंदी की थी। दूसरी शैली जो थी वो फारसी निष्ठ हिंदी की थी, जिसका जो प्रचलन था वो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने किया था। प्रेमचंद ने इन दोनों अतियों से बचते हुए ठेठ हिंदुस्तानी को साहित्य की भाषा बनाने का जोखिम उठाया और सिद्ध किया कि बिना संस्कृत और फारसी शब्दों को ठूसे भी कैसे जानदार हिंदी लिखी जा सकती है। यह परंपरा कुछ कुछ भारतेंदु के यहाँ दिखती थी। प्रेमचंद ने इसे इतना विकसित कर दिया कि आगे की सामाजिक यथार्थवादी और समाजवादी धाराएं इसी भाषा को लेकर चलती रहें। उपेंद्रनाथ अश्क और यशपाल जैसे लेखकों की भाषा में प्रेमचंद की भाषा का परंपरा का निर्वाह हुआ है। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने देख लिया कि प्रेमचंद का हिंदी कहानी परंपरा में क्या स्थान है। उन्होंने हिंदी कहानी को बहुत ही, हिंदी कहानी लेखन में बहुत ही क्रांतिकारी परिवर्तन किए, न केवल उद्देश्य और विषय वस्तु की, लेकिन भाषा और शैली के शैली की दृष्टि से भी उन्होंने कहानियों में बहुत ही क्रांतिकारी बदलाव किया। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों निष्कर्ष। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि हिंदी कहानी को प्रेमचंद का योगदान अप्रतिम और अतुलनीय है। उन्होंने उस दौर में प्रवेश किया जब हिंदी कहानी अपने शैशव काल में थी, किंतु एक ही झटके में इस नवजात परंपरा को उन्होंने बेहद ही परिपक्व बना दिया। यह कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि जो कार्य प्रेमचंद ने सिर्फ 20-30 वर्षों में किया, वही कार्य करने में औसत कथाकारों को लगभग 100 वर्ष लग जाते। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें हमने देखा हिंदी साहित्य का महत्वपूर्ण टॉपिक, हिंदी कहानी परंपरा में मुंशी प्रेमचंद का योगदान। आगे हिंदी साहित्य के आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।